सुनो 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 आपके शेहर में आ गया है NDTV Election Carnival कला कारों का होगा दमाज NDTV पुझे हा सवाल देखिए क्या होगा है दिता जी का हाल आपके शेहर में आ गया है NDTV Election Carnival नमस्कार आदाब मैं हूं मारिया शकील 4500 किलोमेटर्स का फासला तै करके अब हमारा Election Carnival पहुँच चुका है India's Milk Capital में यह Milk Capital है आनंद और इस शेहर की खासियत ये भी है कि यहाँ दूद के बारे में तो चर्चा होती है लेकिन पॉलिटिक्स पर बहुत चर्चा होती है तो सबसे पहले रंगा रंग कारिक्रम होगा और यह बैठे हैं मुजिशिन जै पटेल जै साथ साल से आप ये गाना बजा रहे हैं और क्या खासियत है इस म्यूजिक की सबसे पहले तो यह हमारा फोक्स सौंग में जो गाता हूँ जो गुजरत को रिप्रेजन करता है तो आइम प्राउट तुमी कि मैं फोक्स सौंग में गा रहा हूँ प्राउट गुजरती हैं? येस, एपसुलिटली येस और नौजवान भी हैं अभी अठारा साल की हो गया है लेकिन फर्स टाइम वोटर की काटेगरी में अभी भी आप नहीं आएं अगले इलेक्शन में आईएगा तो क्या मेसेज देना चाहेंगे फर्स टाइम वोटर को किस इशू पर वोट करना चाहिए उनको मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि जो अच्छा काम करते एक ही बात है जो अच्छा काम करते उनको वोट देना चाहिए चाहिए बंच आपका है आप शुरुवात करिए और इसके बाद हम पुलिटिकल चर्चा के शुरुवात करेंगे तो कि अच्छी अमारा गुजरातमा को कदी जी जी रे एजी भूलों ये पड़ भगवान जी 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 रे रे तारा ये वा करुशन मान रे रे तने स्वर्ग रे रे तने स्वर्ग रे रे तने स्वर्ग रे भूलावों सामड़ा आपणा गुजरातना मानवियों केवा होई छे ए के होई त्यारे आपणा मलक ना माया डू मानवियों केवां आपणा मलक ना माया डू मानवियों केवां माया मेली ने वया माया मेली ने वया जाशु मारा मेर बाद हालो जाई आपना मलक माँ ए हालो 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 जाई आपना मलक माँ माया मेली ने वया जाशु मारा मेरे बाद हालो जाई आपना मलाक मा ए हालो हालो जाई आपना मलाक मा आपना मलाक ना यूतारा योरडा उतारा करी घोडे चडशु मारा मेरे बाद हालो जाई आपना मलाक मा ए हालो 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 जाई आपना मलक मा ए हालो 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 जाई आपना मलक मा अपना गुजुनात नू खुप राचिन गीत साइबो रे गोवाडियो रे मार मिठडो रे गोवाडियो हे साइबो रे गोवाडियो मार मिठडो रे गोवाडियो हुरे गोवालन गिरनी मारी समराधानी जोले हुरे गोवालन गिरनी मारी समराधानी जोले साइबो रे गोवाडियो रे मार मिठडो रे गोवाड़ साइबोरे गोवाणियों मार मिठुनोंने गोवाडियों धोरे गोवालन गिरनी मारी सामराधानी जोडली वल्हाइबोरे गोवाडवाड्र गोवाड़न गिरनी मार्शानी जोडली चांदलो हे साइबो शितन चांदलो मार वालिडो शितन चांदलो हूँच कोरी वनरावन नी वालिडा हारे रमती हूच कोरी वनरावन नी वालिडा हारे रमती साइबो रे गोवाडियो मार मिठुडो रे गोवा है साइबोरे गोवाणियो मार मिठुडोरे गोवाडियो हुरे गोवालन गिरनी मारी सामराधानी जोडली हुरे गोवाणियो गिरनी मारी सामराधानी जोडली जै बहुत बहुत धन्यवाद हमारा मंच सजाने के लिए और इस ओडियन्स से मैं एक सवाल पूछूँगी और सबसे पहले मैं जाओंगी प्राइम मिनिस्टर मोदी लुक अलाइक से नमस्कार कितने लोग कंफ्यूज होते हैं आपको देखकर के और प्रधार मंद्र बहुत क्या बोलते हैं बस मुझे देखके उन लोगों को मोदी साब के याद आ जाती है उसको ऐसा लग जाता है जैसे मेरे सामने साब कड़े हैं उसका अंदर से एक्स्पेसन ऐसा होता है आप बताईए गुज्राथ के आनंद किस नाम से जाना जाता है अमुल देरी के नाम से और सरदार पतेल बहुत अच्छा काम किया है और जीन लोगों के पास गर नहीं है उसका भी गर बना दिया है और हमरे यहां तो सब लोग मोदी जी, मोदी जी, मोदी जी करते रहे थे बहुत सारा काम, बहुत सारा लोन भी देते है आपके लिए Local Candidate कितना जरूरी है? मेरे लिए Local Candidate उतना जरूरी है जितना प्रधान मंतरी कि हम अगर हम प्रदान मंत्री को सिधा यूएस की तरह तो चुन नहीं सकते इसलिए हम पहले हम अपना लोकल के चुनेगा और मेरा इस साल का इस चुनाव का मुद्धा यही है सबसे बड़ा इस्यू है रोजगार का अगर पूरे देश की बात को मैं नहीं कर सकता बट मेरे य वहां पर रहने के लिए भी आजकल यहां से यूवा आजकल बहुत जा रहे है जैसे कि आजकल मैं यहां का सबसे बड़ा मुद्धा है क्योंकि आजकल डंकी रोजवी शारुक खान के पिच्छा रहे थी दंकी उसमें जो बताया है वह पंजाब का मुद्धा सिर्फ नहीं और अपने आड़न तो जो एजुकेशन हब है बट यह धीरे धीरे आप वह क्या कहते हैं विदेशी लोगों का हब बन रहे है यहां पर सबसे ज़्यादा एनरेस है वह गरवक वाबत नहीं है यह अपने बहुत इंपोर्टन इशू उठाया है कि वह जो डंकी रूट है वह पंजाब के ही चात्र या युवा नहीं ले रहे है गुजरात के भी ले रहे हैं तो इसी पर हम सवाल पूछेंगे कॉंग्रेस और भाजपा दोनों से तो मैं बोलूँगी हितेश पटेल जी को जो भाजपा के स्पोक्सपरसन है वो आए हमारे साथ मंच पे चले विरेन चा किया कहा जाता था लेकिन जब से भाजपा आई है तो उसके बाद उन्होंने कंप्लीट ग्रिप बना लिया है आनन्द में तो कैसे आपकी कब भूल हुई और उसके बाद आप सुधार क्यों नहीं कर पाए देखिए कॉंग्रेस ये आनन जिला है बड़सो बरस से ये कॉंग्रेस का अधित गड़ रहा है और आज भी जब इलेक्शन हुआ था विदान सबागा तो दो MLS हमारे यहां चुनके आये थे और दूसरे जो भी कैंडिएट थे बहुत कम मार्जिन से हा रहे थे और आखिर प्रदेस अध्यक्स भी रहे है आज CLP लीडर भी है और स्वत्ष सभी के वो है वो खुद एंजिनियर है और हमें मैनुफेस्टर लेके आगे चल रहे है कि आनन को नंबर वन कैसे बनाए उसके लिए हमारे पास पूरी ब्ल्यूप्रिंट है कि अगर हमारे कैंडिट जीते ह इंडिया की सरकार बनती है तो हम रोजगार के लिए क्या करेंगे खेती वाड़ी के लिए क्या करेंगे युवानों को सबसे बड़ा आनन जिल्ले का प्रस्ण है रोजगारी का उसके लिए क्या करेंगे और हम पूरी ब्ल्यूप्रिंट लेके आज आनन जिल्ले के पूरी जनता के पास जा रहे है और जनता का खूप उच्सा से हमारे साथ जूड रही है। जनता के साथ रहती है। जनता के सरकार बनी। जनता के साथ जोड़ी ने जो काम किया है। मैं आप सब लोगों को वादा करता हूँ। दस साल से यहां के सांसत जो हैं वो भाजपा के हैं। पूरे गुजरात में 26 लोकसभा कॉंसिट्वेंसीज हैं। 26 की 26 भाजपा के पास है। उससे पहले आनंद से कॉंग्रेस के सांसत थे। कि 2014 से पहले से आप इतने साल से देख रहे हैं। यहां पर भाजपा करीब 20 साल से उपर से शासन भी कर रही है। तो आपने क्या फरक देखा है। हम ऐसा देखते हैं कि मैं तो इंडस्ट्री से आ रहा हूं। तो जैसे उद्योको का विकास कौन पार्टी कर रही है। वही हम पहले देखते हैं। अउद्योकी क्सांती भी इतनी जरूरी है। जो पहले इतनी स्ट्राइक होती थी, इतनी दमाल होती थी। यह सायद 20-25 साल से नहीं देखने को मिलती है। तो हमारा सपोर्ट तो वही पार्टी को रहता है। कि जो उद्योकी क्सांती मनाई रखे जड़ाए रखे। और उद्योक के लिए वो क्या कर रहे हैं। वो हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो पिछले 20 साल से उद्योक के लिए सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है। और आप देख सकते हैं कि गुजरात कहां पे हैं आज। ब्लूप्रिंट की चर्चा यह कर रहे हैं तो ब्लूप्रिंट आपको नहीं दिखता। कि ब्लूप्रिंट नहीं करते हैं तो इस तरह क्या आपको जब सवाल उठते हैं कि आपने इंडस्ट्री के लिए क्या किया यूथ के लिए क्या जिए तो शायद कॉंग्रेक्स के पास जवाब नहीं है बिल्कुल जवाब है पहले मैं इनसे पूतना ताज़ा हूँ कि यहां जो एक ही GIDC है वल्लव विद्यानगर वो कॉंग्रेक्स के समय में बनी थी पूछिली जी आप आनन जिल्ले में किसी को भी पूछना है इसके बाद एक भी एक GIDC नहीं आनन जिल्ले में नहीं बनी दूसरी बड़ी बात पहले सुन लेते पिर आम आपके पास वापस आएंगे अब जी आडिसी की जो बात करें तो पहले अकली GIDC उद्योग दे रही थी अभी वो स्कैटर हो गया सब अलग-अलग सेत्र में हो गया ऐसा नहीं ह है 20 साल से असा नहीं है कि पावर अकेला GIDC में मिले अभी किसी भी जगह आप इंडर्स्री डालो वहीं पावर मिलता है तो ऐसी जरूरी नहीं का जी आडिसी में जाना है पिछले दस साल से जुमला बाजे चल रही है बिल्कुल आपने इन्होंने बात की के अंत्यों देता कम फोचे 2014 की बात कर रहा हूँ पहले गेस का बॉटल कितने में मिलता था 400 रुपए में मिलता था आज कितने रुपए 1200 रुपए गेस के बॉटल के हो गए है समझे यह बात करते हैं कि यूर रोजगार की मोधी सरकार ने वाइदा किया था कि जब हम सत्ता में आएंगे तो रोजगार देने के तो बात छोड़ दीजिए आज हर प्रदेश में यूर रोजगार के लिए तड़प रहा है और कॉंग्रेस अपने मैनुफेस्टों में का अगर हमारी सरकार बनी जो बैडलोक है के अंदर सरकार का 30 लाग जो नौकरी है हम उनको पहले बरेंगे और जो खेडूतों के साथ, किसानों के साथ, मद्दोरों के साथ ये सरकार कैसा व्यावर्क दी हमने दिल्ली में भी देख लिया है जो आनन जिला है वह खेडूत के समझे सब्चे ज़्यादा है यहां डागर, तमबाकू और ये सब खेती बाड़ी होती है आद तक गुजरात सरका जो टेके का बाव बोलते है, मिनिमिम्यम सबोर्ट प्राइस वह आद तक गो नहीं दे पाए, अब समझे पानी का भी प्रस्न है, ये पूरा जो खंबात है, बोरसद है, आकलाव है, वहां खार का प्रॉबलम है, वहां दरिया नजिक है, जो समुद्रा उसके खारा साजाती पाने में उसके लिए केती भी बिगरती है, जो इन्होंने समस्या बताई उसके बार उसका क्या जवाब है, और जो युवा बोले डंकी रूट उसका क्या है, अगर नौकरी है तो फिर ये लोग क्यों जाने की कोशिश कर रहे हैं? जो ये सरकार, मोधी सरकार है, मौधी की गरंटी याने गरंटी पूरी करने की गरंटी 1951 में जनसंग की सापना हुई और 1980 में भाजपा हुआ तब से लेके जो जो बात ह local appsिटों में कयी थी वो तमाम भाते हमने पूरी करके दिखाई है तो पानी की जो समस्या है वो क्यों नहीं solve हुआ है इसलिए बात करता हूँ जो लोग आज पानी की बात कर रहे हैं ये लोग उनके नाना परनारा सब MP थे चीप मिनिस्टर थे और यहां पावर में भी थे तो नर्बदा योधना के डैम के दरवाजे लगाने के लिए 10-10 साल रा क्यों देखनी पड़ी एक भी बंदा नहीं बोला था कि डैम के दरवाजे जो तैयार थे और रखे होते अगर तो गुजरात के पूरे इस्सों में पानी जा सकता था और एक्सेस जो वाटर था वो सुजलाम सुफलाम और साउनी योजना से गुजरात के सवरास्ट और उत्तर गुजरात को देने की जो बात थी वो भी नहीं कर पाये थे स्वामिनाथन कमिटी की सिफारेस थी कि MSP देना है यूरिया को नीम कोटेट करना है जिरो परसंट पे किसान को रूल देना है और फर्टिलाइजर और सीड्स सो किफायत दाम में देना है तो 2004 में आबाश चार से लेके 14 तक सरकार चली उन लोगों की तो स्रिभारिस नहीं मनमों जी नी सरकार ने और रिपोर्ट तो ऑफिस में रखाता रिपोर्ट देखा ही नहीं दोजार चौदा में जब से नरेंद्र भाई आये 17 वे बिनी में डैन का दरबाजा बन करने की मंजूरी कर दी तो साउनी में पानी चला गया, 170 डैम साउरास के बरे, सुजलाम सुपलम में पानी गया, बनास काथा में गया, पंचमाल गया, कच्छ में गया, तो एक पानी की बात रही, आज एक समय था, 15-20 लाक रून किसान को लेने के लिए लोगों को, पार्टी के लोगों को, कोपर्टी करनी पड़ती थी, बीस जार देते थे, दो जार तो सेकेटरी चैर्मेन सरपन ले जाते थे, आज नरेंद्र मोधी सरकार आई, तीन लाक तक का रून, किसी भी इंट्रेस के बिना जीरो टका इंट्रेस पे, अपने आपको सन्मान पूर्वक मिल रहा है, जली मैं यूवा से करने लिए तो सवाल का ब्योरा दे रहा है, तो उसके पहले सवाल कांग्रस उससे पहले थी, तो सवाल तो दोनों से उठेगा, तो क्या ये सही है कि जो करन्ट गवर्मेंट है, वो बार-बार कॉंग्रस ने जो नहीं किया, वो गिनाती जादा है, पीछे काम हुआ नहीं है, अभी का जो गवर्ननस इस वेरी गुड गवर्ननस, और काम बहुत स्पीडी से और अच्छी डिरेक्शन में जा रहा है, आप मानते हैं आपको विश्वास है कि जो उन्होंने का वो सही है, सर आप भी कुछ बोलना चारे है, मैं तो इंडस्ट्रियालिस हूँ, मैं यही कहूंगा कि मोदी जी आने के बाद जो अपना इंडिया का जो नाम हुआ है, वर्ल्ड वाइल, वो बहुत अच्छा हुआ है, प्रवक्ता बोल रहे हैं, ज्यादा तर लोग उनसे अग्री नहीं करेंगों को भी क्रम बढ़ा हैं मैं नखाना चारेहां, यहीमनरेंद्र मोदी ची ने विरोत किया था इतना हंगा मंगार जब लाइनीया छिब ठंडा जब थsted लुकिलक णहीं कि कंग्रेश ने सत्र साल में यह मानते हैं कि आपने हुझने कि नफ्रतिति मश्यक्मिक्हेक्वक can it is not that कि ग्राउंड पर उतना इंपाक्ट नहीं होता था जो भी कॉंग्रेस करती तो अब नहीं अच्छी लगती अभी तो सबको राहूल जी को देख के डर लगता है कि यदि ये ब्रदान मंत्री बन जाएंगे तो देश का क्या होगा? तो ये बात है कि अभी क्यों अच्छी नहीं लगती है कॉंग्रेस? और इस बार जनता जनारदन 2024 के चुनाओं में दिखाएंगी लिग यह अंता जनता इस बार कुछ और करेगी? आप यहां से ही देख लीजिए, मैक्सिमम लोग राहुल जी की तरफ जाएंगे या मोदी जीतिक की तरफ जाएंगे, आप ही सोच लीजिए लोकल कैंडिडेट की चर्चा कोई नहीं करेगा जेन बर आते हैं, जन्त पाल्ड को महिलाओं की इजद करना नाता हो, उनकी M.B. को नाता हो, इस बर बहुत बाद्जच वोट नहीं मिलेगा बाद्जबा, को महिलाओं की इजद करना ने कि नारी शक्ति में तो वह होता है कि नारी जो चाहे कर सकते हैं और मोदी जी ने तो वीड़ो का पैंशन भी दिया है और उरुद लोगों को भी दिया है महिला की जो बात हो रही है मैडम अभी जो कोई चल रहा है ना वो सब स्क्रिप्टेड है अभी किछले एक महिने से जो रूपाला का जो मुद्दा चल रहा है नारी सक्ति की बात हो रही है तो रूपाला ने जो स्टेट्मेंट दिया है सीधे सीधा क्षत्रिय समाज को लगा ह हुआ है दिल में लगा हुआ है अभी आप देखे पुरा गुजरात का माहल खराव है हमारा आनंद का परिश्टिया ना बाजब के लोग वाट मागने नहीं जा पा रहे हैं घर गाव गाव से निकाले जा रहे हैं चलिए हिदेश पटेल जी इसका जबाब देंगे आप क्या वो कितना बड़ा मुद्दा है कि आपको डामेज कर सकता है मैं बताना चाहता हूँ कि यह चुनाव नेशनल के लिए है और चैनल पर नेशनल है तो यह मुद्दे भी नेशनल देने चाहिए बरत सी जी के रेलवे मंत्री रहे है अभी रेलवे सेशन नहीं था और यह करना करना ट्रीपल तलाक का विरोथ करना विकास का विरोथ करना और नारी सकती वंदन अधिनियम का भी विरोथ करना अभी मैडम यह सिच्वेशन ऐसी है कोई भी बाजब का जो है वाट मागने नहीं जा सकता है अभी ऐसी परीशी ज़सार चौदा में किसको दिए इसमें भी मुदी के नाम पर मुट बागोगे। इतना अवेलेबल ऐंड़ ऑफ पार्लिमेंट है वो। और आप लुक सब मानते हैं कि जो मेंबर आफ पार्लिमेंट करेक्ड जो आज हैं आज के डेट में यहां है वो सही हैं? जी मैं हम सही है, बिल्कुल सही हैं अब हम ज़रा युवा से बात करते हैं और आप अपनी सवाल दोनों से पूछिए भाजपा की प्रवक्ता से भी पूछिए और कॉंग्रेस की प्रवक्ता से बड़े भाई ने ऐसा बोला कि कॉंग्रेस के टाइम पर यूनिवर्स्टिटी स्थापी अब वो लोग बात करें कि अभी भाजप की सरकार है तो रोजगार नहीं मिल दा था तो आप लोगों ने जब यूनिवर्स्टिटी की स्थापना की तब आपने रोजगार के लिए क्या किया था तब जब यसे इधर आज के टाइम पर आप देखो तो SSIP की ग्रांट मिल रही अडिलाग जैसे तो आप पटेल यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई है ऑर बिए बताया कि यह विछ्टल उद्योग नग जीयीडिसी वह थी वहाँ नहीं बनाई है यहां जो लोग चुड़न पढ़ते हैं उनको पूरी रोजगारी नहीं मिलती इसलिए वो लोग अभी लोग विदेश जा रहे हैं यहां रोजगारी की कोई यहां रोजगार का कोई बड़ा एकम लगा हो पूरे 30 बरस में 10-10 बरस की ताब बात दाने जिये डबल सरकार में रोजगार के लिए यूआ उक लिए कुछ भी नहीं यहां के यूआं जाते बरोड़ा जाते हैं सूरत जाते हैं नढ़ियात के आगे जाते हैं पर आनन्द में अभी तक कोई भी रोजगार नहीं मितेश बिक अनन्हें पर दीवाइए नूनॐसे पूछ ठवाई सब्सक्राइब बनाई हो मुझे आने में बता देखो गुजरात में जो स्थीती है अब जो साथ बार है जो सिविल जहां पर स्थापित हो नहीं है वो साथ बार की नकल ले उसमें भी सिविल का नाम आया नहीं और कॉंग्रेस भाजप आम आदमी पार्टी सभी को बोलता हूं यह जो अपिल है जो अपिल की जाहिर हीत के अरजी बोलते हैं वो महें स्वसावाने की है किसी कॉंग्रेस पार्टी ने नहीं की भाजप ने भी नहीं की मैं यह पूछना चाहता हूं उन दोनों को कि क्यों नहीं कि आपने अपिल इतेश पटेल जी इसका जवाब 30 सेकंड्स में और फिर हम आगे जाए जल्दी हमने जो वादे किये हैं वादा पुर्णे के पुरा कर हो और रिटाइड हो तो संपती सरकार के पाथ चली जाए यह जो बाजपा के प्रवक्ता है उन्हें ने बता है कि हमने पानी पहुंचाया है तो मैं उनको बता रहा हूँ कि खंबात में आज भी पानी की बहुत बड़ी समश्या है जो गाउं की मैला है वो मत्थे पर मट्किया रख रख के पांच-पांच माइल दूर जाके पानी बरने के लिए जाती है दूसरा सिविल होस्पिटल की बात की जब चुनाव आता है पर कहां चले जाती है सिविल हस्पितल वो पता ही नहीं चलता है वोग अलग-अलग जगा हर मेने बरती मेला होता है और बढ़ती मेले में बहुत लोगों को नौकरी मिलती है, मैंने खुद देखा है, मैं भी इंटर्वी लेने के जाता हूँ, मैं भी एंप्लाई करता हूँ, अभी गवर्मेंट ने इवन इंडस्ट्री में एपरेंटिस रखा, एपरेंटिस को पंदरास्टो रूपया गवर् जाता दिया, चलिए जनता को उनके रेप्रेसेंटेटिव हैं, उनकी उनसे बात सुन लेते हैं, मिक्स्ड ओपिनियन था, जहां पर जनता का हमेशा दिखता है, लेकिन यहां पर बहुत सारे युवाई ये भी मानते हैं कि नौकरी है, और वहां पर जो इंडस्ट्री इसके मेंबर हैं, उनका भी ये कहना है कि वो जाकर के रिक्रूट्मेंट होता है, भरती रेग्यूलरली होती है, तो क्या ये जो इशू है जौब का, वो बनाया गया है और वो कॉंग्रेस बना रही है, अब यहां आनन जिल्ले में देखिए, पास में खेडा जिल्ला है, वहां द दन पत्र भी हुआ है, नौकरी किया बहुत बड़ी समझ्या है, दूसरी बात यहां क्या है, आनन जिल्ले या खेडा जिल्ले में पूरी पगार उनको मिल नहीं रही है, इसलिए युवा को ध्यान में रख्के कॉंग्रेस ने पॉलिसी बनाई, निशनल पॉलिसी, कि जो भ आएगी न, यसा तो है नहीं, कि जीवन पर वो ही रहेंगे, आप देख लिए दोसों भी पार नहीं करी है बाजपा, चलिए आप बताईए, दिसकी जनता तही करेगी, दस साल में हमने जो जवाब देही बताई है, और जो जो वादे किये थे, ये निशनल सिक्यूटी के थ हमारी जो संस्कूतिक विरास है, उसको उजागर करने के लिए, हमारा 500 साल से जो हर हिंदू प्रातना करता था, कि हमारे भगवान राम लल्ला, जो टेंट में विराजमान है, उसका निश्मंदीर बने, और इसका पुना प्रस्तिष्टा हो, वो भी काम हो गया है, कास्मीर, पर बात किजिए, मुद्दे पर, चलिए, आप हम ये डिसकाशन का एंड करेंगे, और मनुजी आपके पास आएंगे, जो कॉंग्रेस और भाजपा की प्रवक्ता हैं, जो उन्होंने को करना था, उन्होंने कर दिया, जिस तरह से बोलते हैं, हर मंच पर वहीं उन्होंने ब पर ये डिसकाशन अब खतम करते हैं, और हर बार की तरह रहर जगह की तरह, यहां पर भी जनता उत्तेजित हो गई, लेकिन जो भी आपकी उत्तेजना है, जो भी आपकी ख्वाहिश है, वह आप अपने मत के थुरु दिखा सकते हैं और सकते हैं, अलिक्षिन लोकल भी है, और नाशनल इशूस पर भी लड़ा जा रहा है गुजरात से हमारा इलेक्शन कार्निवाल अगले शेहर के लिए आगे बढ़ेगा बस अभी तक के लिए हमारे साथ जुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया